नमस्कार, मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. आइए एक नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर।
CEO और जनपद मैनेजर ने विदेशी कंपनी के साथ मिलकर किया 15 करोड़ का गबन, पुलिस में मामला दर्ज। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के अरेरा कॉलोनी स्थित जयश्री गायत्री फूड प्रोडक्ट कंपनी के सीईओ और जनपद मैनेजर के द्वारा कंपनी के साथ 15 करोड़ रुपए के कथित धोखाधड़ी का मामला सामने आया है। सीईओ और जनरल मैनेजर ने दुबई और कुवैत की दो कंपनियों के मालिकों के साथ मिलकर इस धोखाधड़ी को अंजाम दिया है। जयश्री गायत्री फूड प्रोडक्ट कंपनी के मालिक की शिकायत पर दोनों के खिलाफ भोपाल के हबीबगंज थाने में प्रकरण दर्ज किया है। भोपाल के अरेरा कॉलोनी स्थित जयश्री गायत्री फूड प्रोडक्ट कंपनी के सीईओ और जनरल मैनेजर ने परिचित कारोबारियों को लाभ पहुंचाने के लिए एक के साथ एक प्रोडक्ट फ्री देने की स्कीम देकर करोड़ों रुपए का घोटाला किया है। इसके एवज में उन्हें कमीशन भी मिलता था। शक होने पर जब कंपनी का रिकॉर्ड ऑडिट किया गया तो धोखाधड़ी और गबन का खुलासा हुआ है। दोनों आरोपियों के विरुद्ध भोपाल के हबीबगंज थाने में प्रकरण दर्ज किया गया है। बगैर अधिकृत मेल के ऑर्डर थाना प्रभारी मनीष राज सिंह भदौरिया ने बताया कि फरियादी दुर्गेश निवासी बिहार कॉलोनी जेके रोड प्रदीप कुमार राठौर मदनलाल उम्र सैंतालीस वर्ष ई चार बटे एक सौ आठ अरेरा कॉलोनी वंदे मातरम चौराहा स्थित जयश्री गायत्री फूड प्रोडक्ट कंपनी में फाइनेंस मैनेजर है। कंपनी के डायरेक्टर शहपुरा निवासी किशन मोदी हैं। पीड़ित ने पुलिस के दिए गए शिकायत में बताया कि कंपनी अपने किसी भी कस्टमर को अधिकृत ईमेल पर ऑर्डर मिलने के बाद ही नियमानुसार प्रोडक्ट्स की सप्लाई करती है, लेकिन जून 2020 से उनकी कंपनी के सीईओ सुनील त्रिपाठी और जनरल मैनेजर वामिक सिद्दीकी ने इंदौर के हितेश पंजाबी और इलाहाबाद के रहने वाले बलजीत शर्मा को अवैध तरीके से लाभ पहुंचाया। कंपनी की रकम को आरोपी निजी खाते में मंगाते थे। पुलिस को दिए गए तहरीर में बताया गया कि दोनों ने दुबई और कुवैत में स्थित हितेश और बलजीत की कंपनियों को Jayshree Gayatri food dairy product company से मई 2023 तक अलग अलग समय में 15 करोड़ के प्रोडक्ट सप्लाई किए। दोनों ने दुबई और कुवैत में स्थित हितेश और बलजीत की कंपनी को Jayshree Gayatri food dairy product company से मई 2023 तक अलग अलग समय में 15 करोड़ के प्रोडक्ट सप्लाई किए। दोनों कंपनियों ने कंपनी के अधिकृत ईमेल पर बिना ऑर्डर मिले उन्हें माल सप्लाई किया। माल सप्लाई कंपनी मालिक की परमिशन के बगैर हर प्रोडक्ट पर ऑफर देकर पहुंचाया है।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।